के गद्दारों को।
जिस बात का डर था वही हुआ। उदयपुर को लेकर बड़ी अपडेट आ रही है, वो भी बताऊंगा। नमस्कार, मैं मोहम्मद फैसल, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. ये तस्वीरें देखी आपने मोन्टाज में, ये तस्वीरें हैं उदयपुर की जो डरावनी है। आप देख सकते हैं किस तरीके से वहां पर भीड़ सड़कों पर निकल चुकी है। बताया जा रहा है, खबर आ रही है कि कन्हैया लाल के शव को उनके पैतृक गांव ले जाया गया, जहां पर तमाम लोग जो है इकट्ठा हो रहे हैं। तो एक तो ये खबर है, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस और बीजेपी में कांग्रेस ने कहा है कि इसके पीछे जो है बीजेपी का हाथ है, ये सारा किया धरा जो है बीजेपी ने किया है और जब इसकी जड़ें खुलेंगी तो इसमें बीजेपी का हाथ निकलेगा। किस मंत्री ने कहा है वो भी बताऊंगा। इसके अलावा देश भर में मुसलमानों ने उदयपुर घटना का खंडन किया है, उसकी निंदा की है और लगातार जो है दोनों आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा की मांग की है। आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले बता दूं कि राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री परसादी लाल मीणा ने कहा है कि ये सारा किया धरा बीजेपी का है और इसकी जड़ें जरूर बीजेपी तक जाएगी, इसकी जांच करेंगे। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के नेता गुलाब चंद कटारिया ने कहा है कि ये प्रशासन की चूक की वजह से हत्या की गई है। तो इस तरीके से बीजेपी और कांग्रेस में दोनों में आरोप प्रत्यारोप लग रहा है। लेकिन इसके अलावा अब जो अपडेट आ रही है, अब खबर आ रही है कि कन्हैया लाल के शव को उनके पैतृक गांव ले जाया गया है, जहां पर जो गांव वाले हैं उनको सह सम्मान उनकी विदाई करेंगे, उनकी अंतिम यात्रा होगी। लेकिन इसके अलावा दूसरी खबर ये आ रही है कि उदयपुर से जो ये तस्वीरें आ रही हैं, आप देख सकते हैं किस तरीके से बाइक पर डंडा लाठी लेकर और नारेबाजी की जा रही है, वही जो देश भर में लगातार होता रहा है। अभी ये खबर है वहां से कि धारा 144 लगा दी गई है, कई जगह पर प्रशासन बहुत एक्टिव है, किसी भी बड़ी अनहोनी की आशंका है, इसीलिए प्रशासन एक्टिव है ताकि कोई भी अनहोनी होने से रोकी जा सके। वहीं बता दें, इंटरनेट सेवाएं सारी बंद कर दी गई है, लेकिन एक खतरा बना हुआ है अभी भी, जिस तरीके से निर्मम हत्या की गई है उसके बाद पूरे प्रदेश में माहौल तनावपूर्ण है, खासकर उदयपुर में। वहीं दूसरी तरफ जितने भी मुस्लिम संगठन हैं बड़े बड़े, चाहे All India Muslim Personal Law Board हो, जमीयत उलमाए हिंद हो, या तमाम जितने भी मुस्लिम बड़े संगठन हैं, एक्टिविस्ट हैं, नेता हैं, ओवैसी हैं, तमाम लोगों ने इस चीज़ का खंडन किया है।
और साथ ही उन्होंने डिमांड की है कि जो भी दोषी हैं, जो पकड़े गए हैं, उनको जल्द से जल्द और कठोर से कठोर सजा दी जाए। लेकिन आपको याद होगा, आज से 5 साल पहले इसी राजस्थान में शंभूलाल रेगर नाम का एक व्यक्ति जो अफराजुल की हत्या करता है, वीडियो बनाता है, सोशल मीडिया पर शेयर करता है, उसके लिए रैलियां की जाती है, उसको हीरो बनाया जाता है, कोर्ट पर हमला कर दिया जाता है, उसको फिर बाईपोल इलेक्शन भी लड़ाया जाता है, उसके लिए चंदा इकट्ठा किया जाता है। लेकिन इन दोनों के लिए लगातार मुस्लिम समुदाय फांसी की मांग कर रहा है। आप समझिए, आज देश के ऐसे हालात हो चुके हैं, चाहे हिंदू मरे या मुसलमान मरे, फायदा बीजेपी को होना है। आप सोचिए, जो कन्हैया लाल जो टेलर की दुकान चलाते थे, जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं, उनकी हत्या कर दी गई, इससे फायदा किसको होगा? और जिन लोगों ने हत्या की है, आप सोचिए वो उनकी मानसिकता कैसी होगी, किस तरीके के वो हैवान होंगे। आप समझिए कि एक ऐसे व्यक्ति को जो निहत्था था, जो अपनी दुकान चलाकर पेट पालता था, उसकी हत्या करना, ये कौन से धर्म में सिखाया जाता है, कौन से मजहब में ये चीज़ें सिखाई जाती है? लेकिन बात सोचने वाली ये है कि इससे फ़ायदा किसको होगा। और जिस तरीके से कांग्रेस के स्वास्थ्य मंत्री मीना जी ने आरोप लगाया है कि इसमें बीजेपी का हाथ है, वहीं दूसरी तरफ गृह मंत्रालय ने ट्वीट कर जानकारी दी है कि इस केस को एनआईए यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इसको जांच करेगी और किसी भी तरीके से अगर इसमें पाकिस्तान, उन्होंने साथ ही कहा है कि इसमें बगैर किसी दूसरे देश का, पाकिस्तान का खासकर हाथ निकल कर आता है तो उसकी निष्पक्ष जांच होगी और जो भी दोषी है उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। लेकिन आप समझिए, देखिए, जिन लोगों ने हत्या की उनकी गिरफ्तारी हो चुकी है और वो कोर्ट में भी पेश होंगे, और हो ना हो जो केस फास्ट ट्रैक कोर्ट में गया है, हो सकता है महीने में 2 महीने में उनको सजा भी मिले। लेकिन आप समझिए कि ये देश संविधान से चलेगा, रूल ऑफ लॉ से चलेगा। अब इसके बाद जो इनके बहाने पूरे मुस्लिम समुदाय को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हैं, देश के तमाम हिस्सों में सांप्रदायिक माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उन पर भी नज़र रखनी पड़ेगी। तो ये BADI KHABAR थी कि उदयपुर में माहौल एकदम टेंस है और वहां पर लोग सड़कों पर निकले हैं। वहीं दूसरी तरफ जो कन्हैया लाल है उनके शव को उनके पैतृक गांव ले जाया गया है, जहां पर उनको नम आंखों से उनकी आखिरी विदाई कर दी जाएगी। इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय जरूर दीजिए। शुक्रिया।